शेर के एश बाग इलाके में चौती कक्षा में पढ़ने वाले एक बच्चे को स्कूल संचालक द्वारा बेहरमी से पीटे जाने का मामला सामने आया है घटना 5 सितंबर शिक्षक दिवस की बताई जा रही है बच्चे का कसूर सिर्फ इतना था कि उसने स्कूल में चल रहे कारे करम के दरान प्यास लगने पर पानी की मांग कर ली बच्चे की यह गुजारेश स्कूल संचालक को इसकदर नागवार गुजरी कि उन्होंने बच्चे के बाल पकड़ कर दनादन चाटे बरसाना शुरू कर दिया वहीं बैठे किसी शक्स ने इसका मोबाइल पर वीडियो बना कर वाइरल कर दिया इसके बाद बच्चे के परिजन ने थाने पहुँचकर स्कूल संचालक के खिलाफ शिकायत दर्ज कर आई पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मारपीट और बाल संरक्षन की धाराओं में FIR दर्ज करते हुए चानमीन शुरू कर दी है एशबाग थाने के SIOP रगुवणशी के मताबिक इलाके में 11 साल का छात्र अपने परिवार के साथ रहता है उसका पिता आटो चलाता है उसके दो बच्चे हैं दोनों ही एशबाग के बाग दिल कुशा में A.B.M. स्कूल में पढ़ते हैं इसकूल का संचाला क्यूनुस खान है बच्चे की परिजन ने अपनी शिकायत में बताया कि 5 सितंबर को शिक्षक दिवस होने के कारण इसकूल में कारेक्रम आयोजित किया गया था कारेक्रम लंबा चला तो इसकूली बच्चों को प्यास लगने लगी इसमें चौथी कक्षा में पढ़ने वाले पीडिचात ने पानी मांगा लेकिन उसे पानी नहीं मिला तो उसने जोड़ जोड़ से पानी मांगना शुरू कर दिया इस पर स्कूल के संचाला क्यून उसने उसे रोका और चुप चाप बैठने के लिए बोला लेकिन उसे पैस जादा लग रही थी तो उसने फिर से पानी मांगा इस पर स्कूल संचाला ने गुस्से में बच्चे के बाल पकड़ कर उसे पीठना शुरू कर दिया जब बच्चे ने घर पर शिकायत करने का स्कूल संचाला के कहा तो उसने उसे धमका दिया इस कारण से बच्चे ने घटना के दिन अपने परिवार को कोई जानकारी नहीं दी जब पूरी घटना का वीडियो इंटरनेट मीडिया पर वायरल हो गया तब बच्चे के परिजनों को पूरी घटना की जानकारी मिली इसके बाद उन्होंने पुलिस थाने पहुँचकर शिकायत दर्ज कराई